Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में vvi objective question बताएंगे, वो भी मैथ्स की, जो कि बिहार बोर्ड एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि इस बार 10th यानी कि मैट्रिक की फाइनल एग्जाम देंगे। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का, और आप लोगों को हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव वाला बताते हैं। और यह जो क्वेश्चन है 2011 के question bank 2011 में जो पूछा गया है उस, उसको पहले हम बताते हैं। ये जो क्वेश्चन जो है पिछले ईयर जो पूछे जाते हैं उन्हीं को हर बार बोर्ड एग्जाम में रिपीट किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिएगा क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। देखिए निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है, तो देखिए इसमें से कौन परिमेय संख्या होगा उसको आपको टिक लगाना रहता है। चार गो ऑप्शन देगा। इस बार तो बिहार बोर्ड ने बहुत ही आसान कर दिया है। चलिए इसको देखते हैं इनमें से परिमेय संख्या कौन है। तो परिमेय संख्या देखेगा बी हो जाएगा, क्योंकि ये जो रूट टू है ये रूट टू से रूट टू कट जाएगा और यहाँ बच जाएगा दो, तो दो हमारा जानते हैं कि परिमेय संख्या है। चलिए तो दूसरा क्वेश्चन, किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए ए बी का मासा गुना ए बी का लसा निम्न में से किसका बराबर होता है। तो हम जानते हैं कि पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर मासा इंटू लसा होता है, इसीलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा और ए इंटू बी हो जाएगा। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, घात एक वाले बहुपद क्या कहलाता है। तो घात एक वाला बहुपद रैखिक बहुपद कहलाएगा। अगर घात दो वाला पूछेगा तो द्विघात, अगर घात थ्री वाला पूछेगा तो त्रिघात बहुपद हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा सी हो जाएगा। चलिए इसी तरह क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में कहा गया है कि त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप कौन सा है। तो जिसका अधिकतम घात थ्री हो, थ्री होगा वही हमारा त्रिघात बहुपद होगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी में है जो इसका देखिएगा इसका अधिकतम घात थ्री है, इसलिए हमारा चार का ऑप्शन नंबर सी है जो कि त्रिघात बहुपद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिएगा क्या कहा गया है कि साइन ए बराबर थ्री बटा चार हो है, साइन ए बराबर थ्री बटा चार है तो कोस ए का मान क्या होगा। तो कोस ए का मान रूट सेवन बाई फोर होगा। अब आप लोग कहिएगा कि ये कैसे हो जाएगा, तो देखिए आप लोग को हम दिखाते हैं कि कैसे होगा। देखिए साइन ए बराबर थ्री बटा चार है, शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं, ये नहीं कहिएगा कि लॉन्ग है। देखिए लंब बटा इसका कर्ण हो जाता है, तो आपको निकालना है आधार। तो आधार निकालने के लिए आप क्या कीजिएगा, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर कर दीजिएगा। तो चार का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर यानी कि सोलह माइनस नौ यानी कि रूट सेवन हो जाएगा, रूट सेवन। तो ये जो रूट सेवन है हमको आधार हो गया। और क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछ रहा है कि कोस ए का मान, यानी कि कोस ए का मान क्या हो जाएगा, आधार बटा कर्ण हो जाएगा। तो इसमें आधार हमारा रूट सेवन है और कर्ण रूट फोर, कर्ण फोर है, तो इसीलिए हमारा साइन ए का मान अगर साइन ए का मान थ्री बटा फोर है तो कोस ए का मान रूट सेवन बाई फोर हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अब कह रहा है सिक्स नंबर क्वेश्चन में, सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है कि टेन ए बराबर किसका होगा। तो आप लोग जानते हैं कि टेन थीटा बराबर कोट 90 डिग्री माइनस थीटा होता है, इसलिए यहाँ पे टेन टेन ए बराबर कोट 90 डिग्री माइनस ए हो जाएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सिक्स का ए सही हो जाएगा। चलिए question number seven, question number seven देखिएगा, किसी बिंदु की एक अक्ष से दूरी उस बिंदु का क्या कहलाता है। तो एक अक्ष से है तो भुज हो जाएगा, एक अक्ष से क्या हो जाएगा, भुज हो जाएगा। चलिए इसको आप लोग याद कर लीजिएगा क्योंकि हर बार इस तरह के क्वेश्चन को रिपीट किया जाता है। पिछले साल जो पूछा जाता है कभी-कभी तो उसी क्वेश्चन को उसमें से लड़ जाता है, तो आप लोग इस तरह के क्वेश्चन को याद रखिए। इसीलिए हम आप लोगों को वी वी आई इसको कह रहे हैं क्योंकि इस क्वेश्चन है, ये जब ये सब जो क्वेश्चन है वो हमारे बोर्ड एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, निम्न में कौन वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र है। तो वृत्त का क्षेत्रफल पूछ रहा है तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. आप लोग एकदम कंठस्थ इसको याद कर लीजिए क्योंकि इस बार बोर्ड में एग्जाम में पूछ सकता है, हमेशा पूछता है। आप लोगों को आगे भी दिखाएंगे कि ये जो क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो अगर वृत्त का क्षेत्रफल पूछ रहा है फोर तो पाई सॉरी पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं question number nine. Question number nine में कह रहा है कि संचाई बारंबारता का वक्र क्या कहलाता है। संचयी बारंबारता वक्र कहलाती है। तो संचयी बारंबारता का वक्र एक त्वरण कहलाती है। क्या कहलाती है, त्वरण। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में कहा गया है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों के निम्न में से किसे पर, परिकलित करने का तरीका है। तो मसा निकालने के लिए हम यूक्लिड विभाजन का प्रयोग करते हैं। क्या निकालने के लिए करते हैं, तो मसा निकालने के लिए हम यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हैं। ये इस वीडियो में हम सिर्फ ऑब्जेक्टिव बताएंगे, ये नहीं सोचेगा कि सर है कि ले लिया है दो हज़ार ग्यारह का सेट तो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पूरा बता देंगे, नहीं, इस, इस वीडियो में हम सिर्फ ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे और वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग इसे याद जरूर कर लीजिए क्योंकि बोर्ड एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। एक रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता है क्या कहलाता है। जिसका कोई हल नहीं है वो कहलाएगा विरोधी समीकरण या असंगत समीकरण। क्या कहलाएगा, विरोधी समीकरण या असंगत समीकरण। क्वेश्चन नंबर बारह में कहा गया है कि टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है। आपको ऑप्शन में दे देगा वन टू थ्री फोर, तो आपको ऑप्शन में मार देना है कोट टेन पैंतालीस या कोट पैंतालीस दोनों का मान बराबर होता है। तो टेन पैंतालीस और कोट पैंतालीस का मान क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ पर भी टेन पैंतालीस का मान वन हो जाएगा, तो आपका सही आंसर वन ही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं कि कोसेक का स्क्वायर ए माइनस वन बराबर क्या होता है। तो आप लोग एक फार्मूला सीखे होंगे, क्या सीखे होंगे कि कोसेक का square, cosec square theta minus cot square theta बराबर वन। यहाँ से जो माइनस कोसेक का स्क्वायर थीटा है वो इधर चल जाएगा बराबर किस साइड, तो हो जाएगा कोसेक का स्क्वायर थीटा माइनस वन बराबर कोट स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि कोसेक का स्क्वायर ए माइनस वन, तो थीटा की जगह आप कुछ भी रख दीजिए, तो हो जाएगा कोट स्क्वायर ए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन तो नहीं दिया हुआ है, आपको ऑप्शन दिया हुआ रहेगा। एक नंबर का क्वेश्चन था, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरह लगा हमें, इसलिए हम इसे बता रहे हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा कोट स्क्वायर ए। अब कह रहा है क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह में कह रहा है कि tan twenty six degree by cot sixty four degree, यानी कि टेन छब्बीस डिग्री बटा कोट चौंसठ डिग्री का मान क्या होगा, तो इसका मान वन हो जाएगा। अब बोलिएगा कि कैसे होगा सर, तो हम आपको ये भी दिखाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह में कहा गया है कि टेन छब्बीस डिग्री बटा कोट सिक्सटी फोर डिग्री, तो हम जानते हैं कि टेन थीटा बराबर कोट नाइन्टी डिग्री माइनस थीटा होता है, तो cot ninety degree minus sixty four degree बटा क्या हो जाएगा कोट सिक्सटी फोर डिग्री। अब यहाँ से हो जाएगा कोट सिक्सटी फोर डिग्री बटा कोट सिक्सटी फोर डिग्री, यहाँ से जो कैंसिल हो जाएगा हमारा आंसर इसका भी वन आ जाएगा। क्या आ जाएगा आंसर, वन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का दिया है कि सूत्र M one X two plus M two X one by M M one plus one और M one by one M one by two plus M two by one by M one plus M two, ये है जो सूत्र है वो किसका सूत्र है, तो ये जो सूत्र हमारा है अंतर विभाजन सूत्र है। क्या सूत्र है, अंतर विभाजन सूत्र है। बिंदु P हमको दिया हुआ है एक्स वन बाई वन और Q है एक्स टू बाई टू, इसका दूरी सूत्र ज्ञात करे का रहा है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिएगा, सॉरी क्वेश्चन नंबर सोलह है, दूरी बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बराबर हो जाएगा X two minus X one का स्क्वायर, क्या हो जाएगा X two minus X one का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर। इस तरह का क्वेश्चन आप लोग याद रखिएगा क्योंकि 2011 में पूछा गया है, हो सकता है इस बार भी पूछ दे, ये कोई नहीं जानता है क्योंकि सब बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हर बार रिपीट होता रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह में कहा गया कि दो त्रिभुज में संगत कोण बराबर है। क्या है, दो त्रिभुज में संगत कोण बराबर है तथा संगत भुजाएं एक ही अनुपात में है, तो इन दो त्रिभुजों क्या कहलाएगा, तो क्या कहलाएगा, समरूप त्रिभुज कहलाएगा। क्या कहलाएगा, समरूप त्रिभुज। देखिए हम यहाँ पर लिख देते हैं समरूप त्रिभुज। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हो गया। आप देखेगा क्वेश्चन नंबर एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन में कहा गया है कि एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग, क्या चीज का वर्ग, कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्ग के योगफल के बराबर होता है। तो इस परिमेय का किसने किसने प्रतिपादन किया, तो इस परिमेय को पाइथागोरस ने दिया था। किसने दिया था, पाइथागोरस। आप लोग जब त्रिकोणमिति बनाते होंगे तो उसमें लिखते होंगे पाइथागोरस परिमेय द्वारा। तो ये जो है कथन ये पाइथागोरस परिमेय पाइथागोरस जी ने दिया था। पाइथागोरस एक व्यक्ति का नाम था तो उन्हीं ने दिया था, इसलिए पाइथागोरस का नियम ये कहलाता है। अगर आपको पूछ दे कि पाइथागोरस का नियम क्या है तो ये लिखिएगा, आप यही लिखिएगा कि एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। और इस परिमेय को किसने, यही परिमेय है जो कि पाइथागोरस परिमेय कहलाता है। चलिएगा क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 में कहा गया कि 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले का वक्र क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो अर्धगोले का वक्र क्षेत्रफल क्या होता है? 2 पाई आर स्क्वायर. अर्धगोले का वक्र क्षेत्रफल क्या होता है? अर्धगोले का वक्र क्षेत्रफल 2 पाई आर स्क्वायर होता है। अगर संपूर्ण पूछ दिया तो 3 पाई आर हो जाएगा। इसमें पूछ रहा है कि अर्धगोले का वक्र क्षेत्रफल, तो वक्र क्षेत्रफल 2 पाई आर स्क्वायर होता है। और इसमें जो हमें आर यानी कि रेडियस यानी कि त्रिज्या जो दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? टू थ्री पॉइंट फाइव। तो इसको हम थ्री पॉइंट फाइव को इसे लिख देंगे दो बार। आप अगर इसको हल कीजिएगा तो आ जाएगा, देखिए सात पचे का पैंतीस, पाँच से बीस मरते हो जाएगा, दो से दस हो जाएगा, पाँच से पाँच गुना दस, पाँच से पैंतीस, दो से यहाँ ग्यारह हो जाएगा। तो यहाँ इसका आंसर जो होगा सतहत्तर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि जो रेडियस दिया हुआ है किस चीज़ में दिया हुआ है? सेंटीमीटर में दिया, सॉरी सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ इसका हो जाएगा सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। आप लोगों का हम सामने बनाकर भी दिखा रहे हैं। चलिए इसमें कहा कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं के प्रयुक्तों का योग कितना होता है, तो इसका मान सदैव वन होता है। आप इस तरह के क्वेश्चन को एकदम रट लीजिए, याद कर लीजिए, कंठस्थ याद कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही बात करेंगे, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हम लाएंगे 2012 का, जो 2012 में पूछा गया क्वेश्चन, उस क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव को हम आप लोग को देंगे। आप उसे दो बार तीन बार याद कर लीजिए, आपको पक्का कहते हैं कि बोर्ड एग्जाम में आप ऑब्जेक्टिव में पूरा में पूरा सही हो जाएगा, क्योंकि इसी तरह का क्वेश्चन हमेशा पूछता रहता है। तो चलिए आप लोगों का अगर वीडियो पसंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए बार नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस तरह का वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा और सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए आप लोग अपने दोस्तों के पास भी शेयर।